तो फ्रेंड्स, आज की video में हम बात करने वाले हैं Helium Neon Laser की वर्किंग की। लास्ट video में मैंने इसके पार्ट्स, कंस्ट्रक्शन, एडवांटेज, डिसएडवांटेज और एप्लीकेशन डिस्कस कर लिए थे। आज की video में हम बात करेंगे इसकी वर्किंग की। तो इसकी वर्किंग समझने के लिए हमको क्या है, इसका एनर्जी लेवल डायग्राम समझना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का video. तो मान लीजिए फ्रेंड्स, मेरे पास यहाँ पर तीन एनर्जी लेवल्स हैं जो कि हमारे पास हीलियम के एटम की हैं, जिसके नेम है two three S one, two three S zero, ठीक है फ्रेंड, और नीचे वाली जो है हमारी वो ग्राउंड एनर्जी स्टेट है। तो नॉर्मली क्या होता है कि जब भी एटम नॉर्मल कंडीशंस में होता है तो जो इलेक्ट्रॉन्स होती हैं वो ग्राउंड एनर्जी स्टेट में होते हैं। तो यहाँ पर भी हमारे पास कुछ इलेक्ट्रॉन्स हैं जो ग्राउंड एनर्जी स्टेट पर हैं। अब क्योंकि हमको लेज़र लाइट प्रोड्यूस करनी है, हम लेज़र लाइट पढ़ना है, तो हमको क्या करना है, जो ग्राउंड एनर्जी स्टेट पर जो इलेक्ट्रॉन्स बैठे हुए हैं ना, इनको एनर्जी देनी है ताकि जो एक्साइट होकर हायर एनर्जी स्टेट पर जाएँ। तो हमने इसको एनर्जी दी। एनर्जी हमने किसके थ्रू दी, इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज पंपिंग के थ्रू। तो इलेक्ट्रॉन आएगा और जो हीलियम के एटम है उनको कोलाइड करेगा और एनर्जी देगा। तो जैसे ही हीलियम के एटम्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन जो है ग्राउंड एनर्जी स्टेट पे एनर्जी लेंगे तो वो हायर एनर्जी स्टेट की तरफ मूव करेंगे और वो हायर एनर्जी स्टेट तक पहुंच जाएंगे। एट द सेम टाइम मान लीजिए मेरे पास नियॉन का एटम है, उसकी कुछ एनर्जी लेवल्स हैं जिसके नेम कुछ इस तरीके से हैं, three S, three P, four S, four P and five S. इसमें भी सेम केस, हमारे पास नॉर्मल कंडीशन में नियॉन के एटम पर भी जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो नॉर्मल कंडीशन में ग्राउंड एनर्जी स्टेट पर होंगे। अब होता क्या है यहाँ पर अदर लेज़र के कंपैरिजन में यहाँ पे थोड़ा सा चेंज है इन दोनों के अंदर। क्या रोल क्या है वो बेसिकली कुछ ये है कि हीलियम का एटम जब हायर एनर्जी स्टेट में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उसके, तो वो जो इलेक्ट्रॉन है जब हायर एनर्जी स्टेट से लोअर एनर्जी स्टेट की तरफ आएंगे अपनी अपनी सफिशिएंट लाइफ टाइम स्पेंड करने के बाद, तो वो जो इलेक्ट्रॉन है वो अपनी एनर्जी को रिलीज ना करके वो ट्रांसमिट कर देते हैं किसको, नियॉन के एटम्स के इलेक्ट्रॉन को, जो कि ग्राउंड एनर्जी स्टेट पर होते हैं। अब वो ऐसा क्यों कर देते हैं, तो वो ऐसा इसलिए कर देते हैं क्योंकि ये जो एनर्जी लेवल्स हैं हीलियम के एटम की और नियॉन के एटम की फाइव एस और फोर एस, ये करीब करीब इनकी जो एनर्जी होती है वो डिफरेंस होता है वो करीब करीब अप्रॉक्सीमेटली इक्वल होता है। तो ये क्या होता है, इनको एनर्जी ट्रांसमिट कर देते हैं ताकि ये जो नियॉन के एटम है वो एक्साइट होकर हायर एनर्जी स्टेट में जा सके। तो यही होता है कि जो हीलियम के एटम होते हैं वो अपनी एनर्जी दे देते हैं नियॉन के एटम के इलेक्ट्रॉन्स को, जो कि ग्राउंड एनर्जी स्टेट में है, ताकि वो जो है हायर एनर्जी स्टेट में चले जाएँ। अब इलेक्ट्रॉन वहाँ पर हायर एनर्जी स्टेट में चला जाता है फाइव एस और फोर एस में ग्राउंड एनर्जी स्टेट से, और जो हमारे पास हीलियम के एटम होते हैं वो हमारे पास वापस ग्राउंड एनर्जी स्टेट में आ जाते हैं। अब होता क्या है कि जो फाइव एस है और फोर पी है और फोर एस है और जो थ्री पी एनर्जी स्टेट है, इन दोनों के बीच में क्या होता है, हमारे पास यहाँ पर पॉपुलेशन इन्वर्जन अचीव हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है कि जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है फाइव एस से फोर पी का, तो वहाँ पर एक फोटोन प्रोड्यूस होता है जिसकी वेवलेंथ होती है three point three nine micrometer. Similarly जब इलेक्ट्रॉन का ट्रांजिशन होता है फाइव एस से थ्री पी एनर्जी स्टेट की तरफ, तो वो जो है एक फोटोन प्रोड्यूस करता है जिसकी वेवलेंथ होती है six thirty two point eight nanometer, ठीक है ना friend. At the same case जब फोर एस एनर्जी स्टेट से जब इलेक्ट्रॉन मूव करता है थ्री पी एनर्जी स्टेट की तरफ, तब भी वो एक फोटोन प्रोड्यूस करता है जिसकी वेवलेंथ होती है वन पॉइंट वन फाइव माइक्रोमीटर। इन दोनों ही केसेस में जो ट्रांजिशन है, ये तीनों ट्रांजिशन जो हुए हमारे पास, इनमें तीन फोटोन प्रोड्यूस होंगे, लेकिन जो हमारे काम का होएगा वो होएगा six thirty two point eight nanometer वाला, क्योंकि यही हमारा जो है फोटोन प्रोड्यूस होगा लेज़र लाइट प्रोड्यूस कराने के लिए। बाकी के ये दो हैं थ्री पॉइंट थ्री नाइन माइक्रोमीटर और वन पॉइंट वन फाइव माइक्रोमीटर वाला, ये जो है फोटोन जो है लेज़र लाइट मतलब की लाइट प्रोड्यूस करेगा वो इंफ्रारेड रीजन में लाई करेगी, जो कि कैपेबल नहीं होगी आपकी लेज़र लाइट बनाने के लिए। लेकिन जो फोटोन ट्रांजिशन कर रहा है फाइव एस एनर्जी स्टेट से थ्री पी में, जिसकी वेवलेंथ है six thirty two point eight nanometer वाला, ये कैपेबल होगा लेज़र लाइट को प्रोड्यूस कराने के लिए। तो यहाँ पर हमारा एक फोटोन प्रोड्यूस होगा, वो फोटोन क्या होगा, बैक एंड फोर्थ करेगा उन दो मिरर्स के बीच में, जो कि एक फुली रिफ्लेक्टिव होता है, एक पार्शियली रिफ्लेक्टिव, जिसको हम बोलते हैं ऑप्टिकल रेजोनेटर। तो जब वो फोटोन जो प्रोड्यूस हुआ है तो बैक एंड फोर्थ करेगा, जिसकी वजह से क्या होगा, वो अदर इलेक्ट्रॉन्स जो है हायर एनर्जी स्टेट में उनको एक्साइट करेगा और नीचे आने के लिए, जिसकी वजह से क्या होगा, लेज़र लाइट प्रोड्यूस होगी स्टिमुलेटेड एमिशन के कारण, ठीक है ना फ्रेंड्स। तो इस तरीके से लेज़र लाइट तो प्रोड्यूस हो जाएगी, लेकिन जब इलेक्ट्रॉन जो है थ्री पी एनर्जी स्टेट से थ्री एस एनर्जी स्टेट की तरफ करेगा मूव, तो ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट रेडियो एक्टिव ट्रांजिशन होगा, है ना। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है थ्री पी एनर्जी स्टेट से थ्री एस एनर्जी स्टेट की तरफ आ जाएगा, और थ्री एस एनर्जी स्टेट के बाद वो जो है हमारा ग्राउंड एनर्जी स्टेट की तरफ आ जाएगा, और यहाँ पर जो है वो अपनी एनर्जी को जो है हीट की फॉर्म में रिलीज कर देगा, यानी कि डिफ्यूजन हो जाएगा टू वॉल्स। इसका मतलब ये है कि जब electron three S energy state से ग्राउंड एनर्जी स्टेट की तरफ आएगा तो होता क्या है कि इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो कोलाइड करते हैं ग्लास की ट्यूब से, जिसकी वजह से क्या होता है, ग्लास की ट्यूब हीटअप हो जाती है और उसकी एनर्जी जो होती है वो लॉस हो जाती है इलेक्ट्रॉन की। तो यही वो कारण है, इसलिए लेज़र कई बार जो ट्यूब होती है लेज़र की वो हीटअप हो जाती है। तो इस तरीके से पूरी एनर्जी लेवल डायग्राम जो होती है वो वर्क करती है और Helium Neon Laser जो होती है वो प्रोड्यूस होती रहती है। अब जो मैंने ये प्रोसेस बताया ना, ये केवल एक प्रोसेस के थ्रू बताया, एक सिंगल स्टेज में बताया मैंने, ये एक एटम में हो रहा है, ठीक है ना, हीलियम और नियॉन के बीच में। ऐसे ही मिलियंस ऑफ जो है एटम्स होंगे हीलियम के, नियॉन के, पूरी लेज़र के ट्यूब के अंदर। तो ऐसे बहुत सारे फोटॉन्स प्रोड्यूस हो रहे होंगे और बहुत सारे लेज़र लाइट का आपको स्टिमुलेट एमिशन हो रहे होंगे, जिसके कारण लेज़र लाइट प्रोड्यूस होएगी।
ठीक है ना फ्रेंड। अब आपके मन में एक क्वेश्चन भी आ सकता है कि यहाँ पर इतनी सारी एनर्जी लेवल्स क्यों बना रखी हैं। तो भाई सुनिए कि Helium Neon Laser जो है वो आपकी एक फोर लेवल एनर्जी लेवल है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो फोर एनर्जी लेवल कैसे है, वो कुछ यूँ है कि जब इलेक्ट्रॉन जो है फाइव एस एनर्जी स्टेट से थ्री पी एनर्जी स्टेट की तरफ ट्रांजिशन करेगा तो ये क्या हो गया, पहला ट्रांजिशन। दूसरा ट्रांजिशन हुआ थ्री पी से थ्री एस और तीसरा ट्रांजिशन हुआ थ्री एस से ग्राउंड एनर्जी स्टेट। यानी कि टोटल तीन ट्रांजिशन हुए और इन तीन ट्रांजिशन में आ, चार एनर्जी लेवल्स ने पार्टिसिपेट किया लेज़र लाइट को प्रोड्यूस कराने के लिए। तो इसलिए हम इसको फोर लेवल एनर्जी लेवल कहते हैं या फोर लेवल लेज़र कहते हैं। अब वो फोर लेवल कौन कौन सी हैं, five S, three P, three S और ग्राउंड एनर्जी स्टेट। तो इसमें चार एनर्जी लेवल्स ने पार्टिसिपेट किया। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हमारी Helium Neon Laser वर्क करती है। आज की video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए गुड बाय।